नश्कार दोस्तों, ये वीडियो एर्टोरियल कंपाइलेशन फो मेंज का पार्ट हैं। आप प्लेलिस्ट में जाके एर्टोरियल की वीडियोज पेपर वाइस और टोबिक वाइस देख सकते हों। और अगर आप दिसंबर 2019 के बाग की वीडियोज को देखना चाहते हों, तो वीडियो के नेचे मुझूद जोइन बटन की साहिता से आप मेंबर्शिप को जोइन कर सकते हों। चलिए डिसकेशन स्टार्ट करते हैं। आप जर्नल स्टडी पेपर 3 के इस टोपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हों। शुरुवात में आर्टिकल में कहा जाता है। इंडिया में पिछले हजारों सालों से कोटन की बुनाई होती आई हैं। मोहन जो दाड़ों के जो खंडर हैं, वहाँ पे जो खुदाई की गई, वहाँ से 3000 BC एरा के कोटन फैब्रिक मिले हैं। इसके साथ साथ देखो, पागिस्तान में जो जगह हैं, मेरगड यहां से जो आर्कियोलोजिकल फाइनिंग मिलती हैं, उसके अनुसार 5000 BC एरा में भी कोटन का इस्तमाल होता था, इंडियन सबकॉंटिनेट में। उसके बाद वाले सालों में, इंडियन कोटन के जो फैब्रिक थे, उन फैब्रिक ने डोमिनेट किया वर्ल्ल ट्रेड में, इंडिया से कोटन का एक्सपोर्ट होता था, बहुत सारे डिजेंस में, ग्रीस में, रोम में, पर्षिया, एजीप्ट, एस सीरिया, एस सीरिया मेस भी Indian subcontinent से cotton का export होता था, देखो 20 वी स्ताब्दी तक इंडिया में cotton की देशी वराइटी को उगाय जाता था, जिसका नाम है Gospium Arborium, ये है cotton की देशी वराइटी, इसका इस्तमाल होता था अंटिल 20th century, लेकिन 1990 से hybrid varieties का इस्तमाल होने लगा, जिसका नाम है G. Hercetum, बड़ देखो problem ये थी, ये hybrid varieties जिनका इस्तमाल होने लगा 1990 से, ये local pest और दूसरे pest के against resistant नहीं थी, कहने का मतलब ये है, देखो, pest का मतलब होता है, insects जो फसलों को बरबाद करते हैं, जो पहले देशी वराइटी इस्तमाल होती थी, वो local pest के against resistant हुआ करती थी, मतलब local insects attack नहीं कर पाते थे, देशी वराइटी के cotton पर, बट hybrid varieties का जो cotton था, इनको नुकसान पूचा पाने में सक्सम थे, local pest जनी local insects हैं, तो इसलिए, जब किसान hybrid varieties का cotton का इस्तमाल करने लगे, तो जाहिर तोर पे, उन्हें ज़्यादा fertilizers का उप्योग करना पड़ेगा, ज़्यादा pesticides का उप्योग करना पड़ेगा, ताकि फसलों को बरबाद करने वाले insects को खतम किया जासके, यहाँ पर कुछ और भी example दिया गए हैं, hybrid variety के cotton पर attack होने लगा, moat pest, जैसे की pink bolvarum, sap sucking pest, example हैं, aphids और mealybugs, इनके बारे में UPSC pre में पूछ सकती हैं, काफी बार UPSC इस परकार के questions पूछती हैं ना, pink bolvarum, aphids, mealybugs, यह हल ही में news में थे, यह क्या हैं, तो आप बता सकते हो, यह pest हैं, जो cotton की फसल पर attack करते हैं, अब देखो सिधा सा concept हैं, अगर किसान ज़्यादा पैसा खर्च कर रही हैं, pesticides को खरीदने पर, मतलब किसान की जो income हैं, वो कम होगी, इंकम कम होगी, तो अगले सीजन में फसल उगाने के लिए किसान को कर्ज लेना पड़ेगा, तो राइटर सिधा सिधा यह बोलना चाहते हैं, कि cotton की hybrid varieties का इस्तमाल करने से, किसानों की conditions खराब हो गई, किसान कर्ज के बोश तलें दबने लगे, तो ऐसी situation में 2002 में, cotton की एक और विराइटी इंटर्ड्यूस की गई, जिसका नाम है, BT cotton, BT cotton मतलब genetically modified cotton, जो BT cotton का plant होता है, उसमें एक बेक्टेरिया का जीन होता है, जिसका नाम है, Bacillus thuringiensis, पिछले 20 सालों से, इंडिया में, BT cotton को उगाय जा रहा है, अब देखो, BT cotton को जब इंटर्ड्यूस किया गया था, 2002 में, तो निश्ची तोर पे ये सोचा गया था, कि hybrid variety से, अच्छा है BT cotton, और hybrid variety के cotton पर, pest का जो attack देखने को मिलता है, जैसे pink ball warm, या फिर American ball warm, या फिर कुछ दूसरे pest, for example, sap sucking pest, वो नहीं attack कर सकेंगे BT cotton के पोधे पर, ये सब जीजे सोची गई थी, भई किसानों को फाइदा होगा, ज़्यादा pesticides का इस्तमाल नहीं करना पड़ेगा, और yield ज़्यादा होगी, अब देखो 20 साल हो चुके हैं, ये सही समय है, एनलाईज करने का, एसेस करने का, क्या जब जो हमने सोचा था, BT cotton उतना कारगर साबित हुआ है, या फिर नहीं हुआ है, Ministry of Agriculture का तो ये मानना है, 2007 में BT cotton का जो adoption है, वो 81% तक आ गया, और 2011 में आते आते, 93% किसान BT cotton को उगाने लगे, सोचा ये गया था, कोटन उगाने वाले किसान, जिन समस्याओं से ग्रस्थ हैं, उनका एक ही समाधान है, कि BT cotton को उगाना, पुरानी वराइटीज को छोड़ कर, BT cotton कितनी ज़्यादा कारगर साबित हुई, इसको लेके देखो, एक रिपोर्ट है, मार्च में एक रिपोर्ट पबलीश हुई, साइनेटिफिक जर्नल है, जिसका नाम है, नीचर प्लांट्स, इस जर्नल में रिपोर्ट पबलीश हुई, जिसको त्यार किया गया, के आर क्रांटी and ग्लीण डेवी स्टोन के दौरा, इस रिपोर्ट में कहा गया, पहले ये दावा किया गया था कि 2002 से लेके 2014 के बीच बीटी कोटन के कारण कोटन की जो प्रोडेक्शन है वो तीन गुना हो गई है हमारे देश में मतलब बीटी कोटन की जो इल्ड है वो तीन गुना ज्यादा है as comparison to hybrid variety of cotton बड़ देखो ये जो claims थे काफी ज़्यादा dubious थे क्यों क्योंकि actual में बीटी कोटन से इल्ड इंक्रीज हुई सिरफ हर साल 4% और 10% इल्ड तो वैसे ही कम ज़्यादा होती रहती है तो मतलब बीटी कोटन से जो इल्ड ज़्यादा हुई है वो इतने वी ज़्यादा नहीं हुई है कि हम यूं कैसके कि बीटी कोटन की वज़े से इंडिया में कोटन की इल्ड बहुत ज़्यादा बढ़ गई है दूसरा, देखो मेन तो इसलिए बीटी कोटन का इस्तमाल होना था न, कि किसानों को पेस्टी साइड्स पर पैसा नहीं खरच करना पड़ेगा और बीटी कोटन का जो प्लांट है वो पैस्ट रसिस्टेंट होगा देखो 2009 में जो पिंक बोलवरम था उसने रसिस्टेंट को तोड़ दिया मतलब पिंक बोलवरम अब अटेक कर सकता है बीटी कोटन के पोदे पर हलाकि जो अमरीकन बोलवरम है ये नहीं अटेक कर सकता अभी बीटी कोटन के पोदे पर इसके अलावा और भी काफी सारे पैस्ट इंफेक्ट करते हैं बीटी कोटन के पोधे पर मतलब किसानों का जो इंसेक्टिसाइड्स का एक्सपेंडिचर है वो बढ़ता जा रहा है और देखो थोड़े बहुत ये जो आकड़े हैं दावा करते हैं कि बीटी कोटन के कारण इल्ड जो है वो इंक्रीज हुई है इसके पीछे देखो दूसरे फेक्टर भी हो सकते हैं जैसे कि गुजरात में कोटन के अंडर आने वाला जो एरिया है वहाँ पे इरिगेशन फैसलिटीज काफी ज़्यादा इंक्रीज हुई हैं ये एक फेक्टर हो सकता हैं जिसकी वज़े से कोटन इल्ड में प्रोडेक्शन हुई हैं वैसे देखो अभी कोटन प्रोडेक्शन के मामले में हमारे देश का स्थान अग्षार अभी सारे अफ्रीकन कंट्रीज जहां पे बिलकुल रिक्टरीज अवेलेबल नहीं हैं ना तो वहाँ पे बीटी कोटन का पोधा उपलबd हैं मतलब बीटी कोटन की विराइटि ऊगए जाती है नहीं हाइब्रीड विराइटि के सीट्स उपलबद हैं और ना ही वहाँ पे किसानों के पास इतना पैसा है कि वो अच्छी inputs इस्तमाल कर सकें अपने खेतों में, ना ही irrigation की facilities अच्छी available हैं, बावजुद इसके African countries में, कुछ African countries में, जो cotton की production है वो इंडिया से ज़्यादा है, तो कहने का मतलब ये हैं, कि BT cotton से इंडिया को ज़्यादा फाइदा नहीं हुआ हैं, राइटर के दौरा लाश्ट में ये बोला जाता हैं, देखो काफी दसकों से देशी varieties को ignore किया जा रहा हैं, जो देशी varieties थी, वो pest को दूर रखती थी, किसानों को कम pesticides का इस्तमाल करना पड़ता था, लेकिन सुरवात में hybrid varieties को promote किया गया, उसके ब pure line cotton की varieties हो, high density से planting की जाएं, और short season के plants हो, तो cotton की जो yield हैं, इंडिया में अच्छी हो सकती हैं, इवन climate change जो आज के समय में काफी जादा होने लगा है, उससे भी resilience create की जा सकती हैं, देशी cotton varieties के दवरा, बट इसके लिए देखो, government को resources allocate करने होंगे, infrastructure provide करना होगा, seeds provide करने होंगे, देशी seeds किसानों को, तब जाके ये possible हो सकता हैं, ये देखो high time है, already बहुत देर हो चुकी हैं, हमें इस तरफ धान देनी के आओ सकता हैं, और ये acknowledge करने के आओ सकता है, BT cotton जिस उदिश्य के साथ अपनाया गया थां, इंडिया में promote किया गया थां, वो objective सफल स सावित नहीं हो सके हैं, इसलिए बाकी जो GM crops हैं, जैसे सरकार genetically modified brinjal को भी introduce करने की planning रखती हैं, अब इस plan को छोड़ दिया जाए, cotton के अलावा किसी और GM crop को अब ना introduce किया जाए, ये writer के द्वारा last में बोला जाता है, तो इस परकार से हमने BT cotton के against ये पूरा article डिसकस किया, इस discussion में फिलाल इतना ही है, thank you, thank you very much for discussion.